Hello friends, welcome back again आपके अपने YouTube channel BMS Gyan में। सो फ्रेंड्स, हम बात कर रहे थे, पढ़ रहे थे research मेथोडोलॉजी, जिसमें हमने सिलेबस का second point, third point, fourth point, fifth point और सिक्स पॉइंट तक वीडियोस डाल दिए है चैनल पे। तो अगर आपने इन वीडियोस को नहीं देखा अभी तक तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके हमने इन वीडियोस की लिंक दे दी है, वहाँ से देख सकते हैं आप इन वीडियोस को, या तो आप हमारे चैनल पे जाके research की playlist ओपन करके इन वीडियोस को भी देख सकते हैं। तो आज हम शुरू करने वाले हैं सातवां टॉपिक या सातवां पॉइंट सिलेबस का, जो कि है हमारा, यहाँ से आप देख सकते हैं concept of and importance of ethics in research. तो आज हम इसको पढ़ने वाले हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो ये हमारा चैप्टर अनुसंधान के क्षेत्र में नैतिक मूल्यों की अवधारणा, इसको इसी को बोलते हैं the concept and importance of ethics in research. तो ये हमारा सातवां पॉइंट है सिलेबस का। अब देखते हैं इसके में क्वेश्चन कैसे पूछा जाता है। तो क्वेश्चन आया हुआ है कि आई ई सी और ए ई सी के बारे में बताइए फाइव मार्क्स में। इसके अलावा एथिक्स इन research के बारे में पूछा गया है एक नंबर में, importance of ethics in research five marks में आया है, एथिकल कमेटी पूछा गया दो नंबर में, और आई ई सी के बारे में तीन नंबर में और दो नंबर में पूछा गया है। तो इस, इस तरीके से क्वेश्चन आते हैं। अब हम देख लेते हैं थोड़ा सा इंट्रोडक्शन, परिचय इस चैप्टर का। यह दिया गया है कि किसी भी अनुसंधान प्रक्रिया की मान्यता होती हूँ अनुसंधानकर्ता के द्वारा अनुसंधान से पूर्व उसके अनुसंधान प्रस्ताव को एथिक्स कमेटी द्वारा मान्य किया जाना अत्यंत आवश्यक हो, आवश्यक होता है। इस प्रक्रिया, इस प्रकार चिकित्सा के क्षेत्र में होने वाले अनुसंधानों में दो प्रकार की समितियां महत्वपूर्ण भूमिका अदा करती हैं। पहली हमारा इंस्टीट्यूशनल एथिक्स कमेटी, जिसको संस्थानी नैतिक समिति बोलते हैं, इसका शॉर्ट फॉर्म है आई ई सी, और दूसरा हमारा एनिमल्स एथिक्स कमेटी, जिसको पशु नैतिक समिति बोलते हैं, इसको बोलते हैं शॉर्ट फॉर्म में ए ई सी, और जिसका दूसरा नाम भी है इंटरनेशनल एनिमल एथिक्स कमेटी, इसका शॉर्ट फॉर्म है आई ए ई सी। ठीक है, अब हम बात करते हैं research एथिक्स की डिफिनीशन की क्या है। The branch of ethics which resolves the ethical, legal, social and political issues of the human subject और participants involve in the study is called research ethics. ठीक है, फिर हमारा जो पहला कमेटी है वो है हमारा इंस्टीट्यूशनल एथिक्स कमेटी। आईईसी एक ऐसी समीक्षा समिति है जो कि स्वतंत्र निकाय के रूप में कार्य करती है। इस समिति में जो सदस्य होते हैं वे दो प्रकार के होते हैं। पहला है हमारा संबंधित वैज्ञानिक क्षेत्र से जुड़े हुए, और जो दूसरे हैं वो जो कि वैज्ञानिक क्षेत्र से जुड़े हुए नहीं होते हैं। ठीक है, इसमें दो सदस्य होते हैं, ध्यान रखिएगा, एक वैज्ञानिक क्षेत्र से जुड़े होते हैं और दूसरे जो होते हैं वो वैज्ञानिक क्षेत्र से नहीं जुड़े होते हैं। इस समिति के द्वारा अनुसंधान के प्रस्ताव की समीक्षा करके एवं उसकी मान्यता प्रदान करके जन सामान्य को इस बात के लिए विश्वास दिलाया जाता है कि इस अनुसंधान में उनकी सुरक्षा अधिकारों का किसी भी प्रकार से हनन नहीं हो रहा है, ठीक है। तो इसका मतलब होता है जो हमारा यह है इंस्टीट्यूशनल एथिक्स कमेटी, इसमें यह किया जाता है जो भी अनुसंधान का प्रस्ताव रहता है उसकी समीक्षा करके उसको मान्यता प्रदान की जाती है और जन सामान्य मतलब पब्लिक को ये बताया जाता है या विश्वास दिलाया जाता है कि जो ये research हो रही है उसमें जो पब्लिक है या पीपल्स है उनकी सुरक्षा या अधिकार का किसी भी प्रकार का हनन नहीं हो रहा है। आईईसी के कार्य या उद्देश्य के बारे में बात करते हैं तो इसका प्राइमरी ऑब्जेक्टिव है या प्राथमिक उद्देश्य उसमें है कि आईईसी उन सभी संस्थान अनुसंधान प्रस्तावों को मनुष्यों की सुरक्षा, गरिमा एवं सुख की दृष्टि से पुनर्मूल्यांकन करा के पारित करती है जिनमें कहीं ना कहीं मनुष्यों की भागीदारी रहती है, ठीक है। तो प्राइमरी ऑब्जेक्टिव ये है कि जो मनुष्य जिसमें मनुष्यों की भागीदारी रहती है उसमें मनुष्य की सुरक्षा, गरिमा एवं सुख की दृष्टि से उसका पुनर्मूल्यांकन करा के अनुसंधान प्रस्ताव को तभी ही मान्यता दी जाती है। सेकेंडरी ऑब्जेक्टिव क्या है? आईईसी का द्वितीय उद्देश्य अनुसंधान के प्रस्ताव को स्थानीय एवं अंतर्राष्ट्रीय मानकों के अनुसार जांचना होता है, ठीक। तो ये दो ऑब्जेक्टिव होते हैं आईईसी के। अब बात करते हैं कंपोजिशन ऑफ आईईसी। आईईसी का संगठन, तो इसमें आईईसी के गठन के लिए या संगठन के लिए न्यूनतम सदस्यों की संख्या सात एवं अधिकतम सदस्यों की संख्या बारह से पंद्रह होती है। तो न्यूनतम सद, न्यूनतम सात सदस्यों में से एक अध्यक्ष चेयरपर्सन, एक उपाध्यक्ष डिप्टी चेयरपर्सन, एक सचिव मेंबर सेक्रेटरी और पाँच कार्यकारिणी सदस्य होते हैं। तो इस तरीके से मिनिमम सात और मैक्सिमम बारह से पंद्रह सदस्यों की संख्या होती है आईसी में। कार्यकारिणी सदस्यों की बात करते हैं तो इसमें एक सौ एक से दो चिकित्सकीय वैज्ञानिक होते हैं, एक से दो क्लिनिशियन, एक कानूनी सलाहकार, एक समाजशास्त्री या दर्शन दार्शनिक और एक सामान्य व्यक्ति। अब हम बात करते हैं सेकंड पॉइंट जो कि हमारा सेकंड टाइप वो है इंस्टीट्यूशनल एनिमल एथिक्स कमेटी, जिसको आई ए ए सी भी बोलते हैं, ठीक है। इसकी डिफिनीशन की बात करते हैं तो क्या है डिफिनीशन ऑफ I A E C? यह एक ऐसा निकाय है जिनमें सदस्यों का चयन एवं प्रमाणीकरण एक अलग समिति द्वारा किया जाता है। इस समिति के सदस्य पशुओं पर होने वाले किसी भी प्रकार के प्रयोगों का निरीक्षण एवं नियंत्रण करते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं रोल और फंक्शन ऑफ I A C. I A C निम्न उद्देश्यों की प्राप्ति हेतु कार्य करती है। पहला है पशुओं पर होने वाले सभी प्रकार के प्रयोग पशु विज्ञान विशेषज्ञ की देखरेख में ही संपन्न होंगे। पशुओं पर जो भी प्रयोग किए जाएँगे वे अत्यंत सावधानी से उचित देखरेख में मानवीय व्यवहार के साथ एवं संज्ञानाशक या दर्द निवारक औषधियों के प्रयोग से किए जाएँगे ताकि उनको दर्द कम से कम हो।
थर्ड है पॉइंट कि अत्यंत घातक रूप से घायल पशु जिनका ठीक होना असंभव है, उनको दर्द रहित तरीके से संज्ञानाशक द्रव्यों का प्रयोग करके मृत्यु दी जाएगी। चौथा पॉइंट है, यदि अनुसंधान हेतु पशुओं के समकक्ष अन्य साधनों की उपलब्धि है तो अनुसंधान में पशुओं का प्रयोग नहीं किया जाएगा। और यदि पांचवा पॉइंट ये कहता है, यदि छोटे जानवरों पर प्रयोग संभव है तो बड़े जानवरों पर प्रयोग नहीं किया जाना चाहिए, जैसे गुनिया पिग और रैबिट ये सब हैं तो बड़े जानवर का प्रयोग नहीं किया जाएगा। छठवां पॉइंट ये कहता है कि अनुसंधान प्रारंभ करने से पहले एवं बाद में पशुओं की उचित देखभाल अत्यंत आवश्यक है। और सातवां पॉइंट ये कहता है कि पशुओं पर जो भी प्रयोग किए जाने वाले हैं उनका उचित विवरण लिखित में रखा जाना अत्यंत आवश्यक है। ठीक है, तो इसमें क्या क्या उद्देश्य है एक बार फिर से देख लेते हैं कि जो भी हम प्रयोग कर रहे हैं उसमें वो प्रयोग क्या होता होना चाहिए, पशु विज्ञान विशेषज्ञ की देखरेख में होना चाहिए और कैसे होना चाहिए, अत्यंत सावधानी और उचित देखरेख में और दर्द निवारक औषधियों के प्रयोग से किए जाने चाहिए। इसके अलावा जो अत्यंत घातक रूप से घायल पशु हैं जो ठीक नहीं हो सकते उनको संज्ञानाशक द्रव्यों का प्रयोग करके और या दर्द रहित तरीके से उनको मृत्यु दे दे, दे देनी चाहिए। इसके अलावा अगर छोटे जानवरों पर प्रयोग संभव है तो हम वहाँ पे बड़े जानवर का प्रयोग नहीं करेंगे। और अनुसंधान प्रारंभ करने से पहले और अनुसंधान प्रारंभ करने के बाद पशुओं की उचित देखभाल करना अत्यंत आवश्यक होना चाहिए। और जो भी हम पशुओं पर प्रयोग कर रहे हैं उसका उचित विवरण और लिखित में रखा जाना अत्यंत आवश्यक होना चाहिए। ठीक है, तो ये सारे पॉइंट्स आप इसमें कुछ पॉइंट एक दो पॉइंट छाट के आप लिख सकते हैं अगर आपसे पूछता है कि रोल और फंक्शन ऑफ I A E C। ठीक, अब हम बात करते हैं कंपोजिशन ऑफ I A E C। तो इसमें एक जैव वैज्ञानिक होना चाहिए, दूसरा जैव वैज्ञानिक जैव क्षेत्र से संबंधित अलग अलग वैज्ञानिक जो दो होने चाहिए, पशु चिकित्सक एक होना चाहिए, पशुओं की सुविधाओं को जानने वाला वैज्ञानिक एक होना चाहिए, संस्था के बाहर से वैज्ञानिक एक, गैर वैज्ञानिक सामाजिक कार्यकर्ता एक और C P C S E A संस्था से व्यक्ति एक होना चाहिए। ठीक है, एक बार बनाई गई आई ए ई सी का कार्यकाल तीन साल का होता है, फिर पुनः उसका गठन किया जाता है। अब हम बात कर ले जो हमारा क्वेश्चन आता है ना कि पाँच नंबर में कि importance of ethics in research, क्या क्या इंपॉर्टेंस है एथिक्स का research में। तो इसमें पहला है कि to promote the aim of research, दूसरा पॉइंट है to promote the values that are essential to collaborative work, तीसरा पॉइंट है to ensure that researchers can be held accountable to the public, चौथा पॉइंट यह है ethical norms in research also help to build public support for research, पांचवा पॉइंट है it promotes moral and social values such as responsibility, human right, animal welfare, public health and safety. और छठवां पॉइंट है people are more likely to fund a research project if they can trust the quality and integrity of research. तो ये सारे पॉइंट आप लिख सकते हैं। इसमें पहला होता है कि जो भी research का एम है उसको प्रमोट करना, और दूसरा पॉइंट है कि इसमें जो वैल्यूज़ हैं उसको बढ़ाना, प्रमोट करना। तीसरा यह है कि जो पब्लिक को, पब्लिक के लिए जो रिसर्चर हैं उनको अकाउंटेबल बनाना और पब्लिक का सपोर्ट पाने के लिए ये, ये चौथा बेनिफिट होता है, इसका इंपॉर्टेंस होता है। पांचवा वो बेनिफिट क्या है, it promotes moral and social value such as responsibility, human rights etcetera. और छठवां पॉइंट ये है कि जो जब पीपल्स जो होते हैं, लोग जो होते हैं या पब्लिक जो होती है वो research की क्वालिटी और इंटीग्रिटी कैसे जब जान जाते हैं तो उसको फंड करने के लिए भी या फंड भी देते हैं। तो ये सारे इंपॉर्टेंस है एथिक्स इन research के। ठीक, तो हमने यहाँ पे पढ़ लिया, पहले इंट्रोडक्शन देखा था, फिर हमने यहाँ पे अगर क्वेश्चन पूछता है ना कि जैसे पूछता है कि इंस्टीट्यूशनल एथिक्स कमेटी के बारे में बताइए, तो आपको ये पहला पॉइंट लिख देना है और दूसरा पॉइंट लिखना लिख देना है, उसके बाद ये वाला पॉइंट लिख देना है। ठीक, उसके बाद आईसी का कार्य या उद्देश्य बता देना है कि प्राइमरी ऑब्जेक्टिव क्या है और सेकेंडरी ऑब्जेक्टिव क्या है। इसके बाद आपको यहाँ बता देना है कि आईसी के संगठन में कौन-कौन लोग होते हैं और कितने कार्यकारिणी सदस्य होते हैं। ठीक है, अब फिर उसके बाद अगर आपसे ये एनिमल एथिक्स कमेटी के बारे में पूछता है तो पहले डेफिनेशन दिखा बता देना है क्या होता है ये। इसके बाद इसका जो फंक्शन है वो बता देना है, दो तीन पॉइंट चार पॉइंट लिख के, और फिर कंपोजिशन इसका बता देना है। ठीक है, और फिर अगर आपसे पाँच नंबर या दो नंबर तीन नंबर में इंपॉर्टेंस पूछता है एथिक्स का, तो या इसमें से पॉइंट्स आपको एक दो पॉइंट या चार पॉइंट जिस हिसाब से क्वेश्चन पूछता है उस हिसाब से लिख देना है। ठीक है, तो यहाँ तक हो गया हमारा सातवां चैप्टर जो कि था concept and importance of ethics in research. I hope video समझ में आया होगा, और कोई भी दिक्कत परेशानी हो तो कमेंट में अपना क्वेश्चन डाल सकते हैं, मैं जल्दी से जल्द रिप्लाई कर दूंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, take care and bye bye.